हाय फ्रेंड्स, welcome back. आज मैं आपके साथ रशियन डिज़र्ट layali lubnan की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे आज हम ना बिना व्हिप क्रीम के बनाएंगे और बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएंगे, जिससे कि आप सबको बनाने में बहुत ही आसानी हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बहुत ही टेस्टी डिज़र्ट की रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने छः चम्मच चीनी ले लिया है और उसका डबल ले लिया है मैंने पानी, मतलब जितना चीनी लेना है उसका डबल पानी ले लेना है। तो पैन ले लेना है, उसमें डाल देना है चीनी और पानी को और इसे मेल्ट होने के लिए छोड़ देना है। तो इसे थोड़े चम्मच की सहायता से हम चला देंगे, जिससे कि ये तले में बैठे ना। तो अब इसे हम छोड़ देते हैं मेल्ट होने के लिए। यहाँ पर मैंने ले लिया है केक टिन और इसमें हमें ऑयल या घी कुछ भी ग्रीस कर लेना है, जिससे कि हमारा जो डिज़र्ट है ना बहुत ही आसानी से निकल जाए। तो केक टिन को कर देते हैं साइड में। यहाँ पर आप देख सकते हो चीनी मेल्ट हो चुकी है। चीनी के मेल्ट होने के बाद दो मिनट का समय लगता है और हमारा शुगर सिरप हो जाता है रेडी। तो इसे मैंने हटा दिया, ले लिया कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देना है सूजी। तो यहाँ पर मैंने एक कप सूजी ले लिया है और कढ़ाई में कोई घी वगैरह कुछ नहीं लगाना, इस डिश में ना घी की आवश्यकता नहीं होती। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पर दो से ढाई मिनट तक सेक लेंगे, जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए, इसका कलर वलर चेंज नहीं करना, सिर्फ इसे हल्का सेक लेना है। तो यहाँ पर ढाई मिनट हो चुके हैं और मेरा ये सूजी अच्छी तरह से सीख चुका है। तो मैं इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे बाउल में पलट दिया है। फिर से कढ़ाई में हमें ले लेना है दूध। तो यहाँ पर जिस कप से हमने सूजी को लिया है उसी कप से हमें तीन कप दूध ले लेना है। तो इसके लिए तीन कप दूध एकदम परफेक्ट है। तो ये मेरा दूध ना पहले से गर्म था, तो अब ये गुनगुना गर्म है, तो मैं इसे बहुत ज़्यादा खौलाऊंगी नहीं। तो आप जिस कटोरी या कप से सूजी को नापो ना, तो उसी से आपको दूध और चीनी सबको नाप कर ही लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक कप चीनी भी डाल दिया। तो सिर्फ चीनी के मेल्ट होने का वेट करना है। यहाँ पर मेरी चीनी हो चुकी है मेल्ट। तो अब हम इसमें डाल देंगे सूजी को। एक हाथ से सूजी को डालना है और एक हाथ से चलाते जाना है, वरना हमारी सूजी में गांठें आ जाएंगी। तो यहाँ पर इसे अच्छी तरह से चलाते हुए हमें इसे सूखा होने तक पका लेना है। तो इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर मुझे साढ़े तीन से चार मिनट लगे थे। तो यहाँ पर ये पक चुके हैं। तो अब इसमें मैंने डाल दिया इलायची का पाउडर। वैसे तो इसमें केवड़ा एसेंस या केवड़ा जल डाला जाता है, तो अब हम देसी तरीके से इसे बना रहे हैं। तो यहाँ पर इलायची पाउडर ही हमने डाल दिया, तो जिससे इसे बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर मैं इसे केक टिन में अच्छी तरह से फैला लूँगी। तो यहाँ पर इसे अच्छी तरह से फैलाकर हम इसे ना फ्रिज में रख देंगे, जिससे कि ये फटाफट से ठंडा हो जाए।
तो आप देख सकते हो चम्मच से इसे अच्छी तरह से फैला लेना है। तो इसे रख देना है फ्रिज में। अब यहाँ पर मैंने ले ली है दूध की मलाई, यानी कि जो दूध के ऊपर का छाली होता है ना, तो उसी को मैंने इकट्ठा कर कर रख दिया था फ्रिज में। तो हमें छाली को एकदम ठंडा ठंडा लेना है। तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच शुगर पाउडर लिया है और डाल देना है दूध की छाली को। तो आप जितना क्रीमी मिठाई बनाना चाहो उस अनुसार से आप दूध की छाली को भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मेरे पास एक कटोरी था तो मैंने एक कटोरी ही डाल दिया। तो इसे हम व्हिप करते हुए मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर इसे एक बार में पूरा चलाना नहीं है, धीरे धीरे बंद चालू बंद चालू कर कर ही इस क्रीम को तैयार करना है। एक बार में हम तैयार करेंगे ना तो हमारा क्रीम एकदम ढीला सा हो जाएगा, इसमें क्रीमीनेस नहीं रहेगी। तो यहाँ पर अभी देखिए बहुत गाढ़ा है तो मैं इसमें ठंडा ठंडा ही दूध डाल रही हूँ। तो मैंने चार चम्मच दूध लिए थे तो मैंने तीन चम्मच डाल दिया। अगर मुझे और आवश्यकता होगी तो मैं डाल दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना अच्छा सा क्रीमी क्रीमी सा हमारा क्रीम तैयार हुआ है। तो तीन चम्मच ही दूध लगे थे। अगर आपका क्रीम बहुत ज़्यादा पतला तैयार हुआ होगा ना तो आप उसे थोड़ी देर फ्रिज में रख देना, फिर से उसे व्हिप कर लेना तो आपका क्रीम परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पर मैं सारा क्रीम डाल दे रही हूँ और इसे डालकर हम अच्छी तरह से चारों तरफ फैला देंगे। तो इस तरह से आप घर की मलाई से भी इस रेसिपी को बना सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप व्हिप क्रीम ही ख़रीद कर लाओ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियों से इसे गार्निश कर दिया है। अब मैं इसे डीप फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख दूँगी। तो यहाँ पर आधे घंटे के बाद आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से ये सेट हो चुका है और कितने अच्छे इसके पीसेस कट हो रहे हैं। तो आप अपने मन चाहे शेप में इसे काट लो और इसे ठंडा ठंडा सर्व करो। तो इस गर्मी इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना। आप देख सकते हो कितने कमाल के पीसेस तैयार हुए हैं और खाने में बहुत ही क्रीमी, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे फटाफट से प्लेट में निकाल ले रही हूँ। तो आप देख सकते हो देखने में कितने प्यारे लग रहे हैं। अभी इसमें हम डालेंगे इसका अंतिम इंग्रेडिएंट्स जो है शुगर सिरप। तो शुगर सिरप ऊपर से डालना मत भूलिएगा। इसे डालने से ना ये मिठाई और भी जूसी हो जाती है, तो इसका टेस्ट खुलकर आता है। तो तैयार है हमारी टेस्टी डिज़र्ट layali lubnan. तो इस गर्मी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। गर्मी में ठंडी ठंडी डिज़र्ट खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मैं ऐसे ही ऐसे अच्छे से डिज़र्ट लेकर आती रहूँगी।